बेहतर यह होता कि khesari lal yadav जी लाइव आकर के कहते कि भोजपुरी को आठवीं अनुसूची में शामिल कराया जाए, यह हमारी मातृभाषा है, इसी के दम पर हम स्टार हैं, सुपरस्टार हैं, इसी के दम पर हमारा पेट पलता है। बेहतर यह भी होता कि पवन सिंह जी मंच पर आकर कहते कि जब तक भोजपुरी को राष्ट्रीय स्तर पर पहचान और सम्मान कानून की नजर में नहीं मिलेगा तब तक हम कोई सिनेमा नहीं बनाएंगे और हम सबसे बड़े स्टार हैं, हम ही से सब कुछ शुरू होता है, तो हम एक आंदोलन की शुरुआत करते हैं कि जब तक भोजपुरी को उसकी वाजिब जगह संविधान में नहीं मिल जाती है तब तक भोजपुरी में सुपरस्टार का सिनेमा नहीं आएगा। लेकिन माफ करिए बिहार वालों, आपके ये दोनों तथाकथित सबसे बड़े भोजपुरी स्टार, इनको इस बात से मतलब नहीं है कि भोजपुरी के साथ किस तरह की साजिशें रची जा रही हैं। इनको इस बात से नहीं मतलब है कि भोजपुरी को या देश की किसी भी क्षेत्रीय भाषा को कोई सम्मान और पहचान नहीं दिया जा रहा है। ये लोग इस बात पर सरकार के खिलाफ नहीं खड़े होते हैं कि आखिरी, आखिर भोजपुरी में ऐसी क्या बुराई है कि सरकार ये फरमान जारी कर देती है कि सार्वजनिक वाहनों में भोजपुरी गाने नहीं बजाए जाएंगे। क्या इनको भी पता है कि इनके गाने सार्वजनिक जगहों पर बजाने के लायक बन ही नहीं रहे हैं? इसलिए सरकार सही ही कर रही है। इनके गाने सुनना यानी ऐसा कृत्य करना जिसको सभ्य समाज सार्वजनिक स्थल पर करने की इजाजत नहीं देता है। इन सितारों को इस बात, इस पर बात करने की फुर्सत नहीं है, लेकिन एक सितारा मंच पर खड़े होकर के अश्लील इशारे करता है, वहां से बताता है कि हम जहां से खड़े होते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है। उसका जवाब देने के लिए दूसरा पुच्छल सितारा Instagram पर लाइव आता है और यह बताता है कि वो दूसरे वाले ध्रुव तारे को क्या समझता है। और बस क्या, दोनों के अंधे समर्थकों को मौका मिल जाता है और कट मरने को तैयार हो जाते हैं। दोनों सितारे एक दूसरे पर निशाना लगा रहे होते हैं और बीच में बैठ करके उनके फैंस तीर पकड़ पकड़ करके एक दूसरे के पेट में घोंप रहे होते हैं। khesari lal yadav आकर के Instagram पर पवन सिंह को बताते हैं कि उनकी बॉडी बाउंसर जैसी है, तो पवन सिंह मंच से बताते हैं कि कौन पांच हजार रुपए में गाना गाता, गाता है और कमर मटकाता है। khesari lal yadav लाइव में आकर के टारगेट करते हैं कि गाना गाना तो ठीक बात है, लेकिन आइए कुश्ती करके यह सिद्ध कर लेते हैं कि कौन सबसे बड़ा पावर स्टार है। इसके बाद पवन सिंह जी भी आज लाइव आते हैं, हालांकि वो कुश्ती की बात नहीं करते हैं, लेकिन ये जरूर कहते हैं कि आइए हारमोनियम लेकर के बैठते हैं और यह साबित करते हैं कि भोजपुरी का अच्छा गायक कौन है, महेंद्र मिश्र का असली उत्तराधिकारी कौन है। सबसे पहले तो रुकिए, दोनों स्टार और पावर स्टार, आप दोनों लोग भोजपुरी का नाम अपने मुंह से ना लें, क्योंकि भोजपुरी के नाम पर आपने जो गंदगी परोसी है और भोजपुरी में सफल होने का जो तथाकथित मंत्र दिया है, उसने कई नस्लें बर्बाद कर दी हैं और अधिक बर्बाद करने की आवश्यकता नहीं है।
आप लोगों के मुख से भिखारी ठाकुर और महेंद्र मिश्र का नाम शोभा नहीं देता है। कहीं वो ऊपर बैठ करके सोच रहे होंगे कि अगर हाथ में लाठी ले होती तो दोनों लोगों को सोटा मारते और भगाते और कहते जाकर बाप दादा से समझ करके आओ कि भोजपुरी क्या है। भोजपुरी एक एहसास है जिससे एक बिहारी जीता है, वो सांस है, लेकिन आपने उस सांस में इतनी गंदगी भर दी है कि अब दम घुटने लगा है। सैकड़ों करोड़ कमा करके अपनी थैली भर चुके सितारों से बस एक सवाल पूछ रहा हूं कि जब सरकार फैसला लेती है कि सार्वजनिक वाहनों में भोजपुरी के गाने नहीं बजा सकते हैं तो आपको शर्म नहीं आई? जब यह कहा गया कि एक क्षेत्रीय भाषा को राष्ट्रीय फलक पर पहचान नहीं दी जा सकती क्योंकि इससे हिंदी पर खतरा आएगा, तब आपसे बोला नहीं गया। उस समय में जब देश की कितनी क्षेत्रीय भाषाओं में, चाहे वो मलयालम हो, चाहे पंजाबी हो, चाहे मराठी हो, ऐसी तमाम भाषाओं में देश की मेन स्ट्रीम भाषा जिसको हिंदी कहा जाता है, उससे बड़ा और उससे ज्यादा पैसे कमाने वाली फिल्में बन रही हैं, तो आपकी फिल्मों को उस बराबर का सम्मान क्यों नहीं दिया जाना चाहिए? आप आज इस पर इतरा रहे हैं कि आपने फलाने पंजाबी गायक को बुला लिया, दूसरे वाले इस बात पर इतरा रहे हैं कि हमने फलाने हिंदी गायक से गवा लिया। एक स्टार ये साबित कर रहे हैं कि पहला सौ मिलियन हमने दिया, तो दूसरे वाले यह साबित कर रहे हैं कि वो अब मिलियन को अपने शरीर के किसी विशिष्ट भाग के बराबर भी नहीं मानते हैं। सर, आपको शर्म नहीं आती है यह कहते हुए कि आपने भोजपुरी में किसी पंजाबी या किसी हरियाणवी गायक को बुला लिया है? क्यों आपने भोजपुरी को इतना समृद्ध और शक्तिशाली और प्रसिद्ध नहीं बनाया और इतना सम्मानित नहीं बनाया कि पंजाबी या मराठी या किसी और या हिंदी भाषा के लोग मंच से यही खड़े होकर के कह रहे होते कि हमने फलाने भोजपुरी Superstar को आज अपनी भाषा में गवाया है, आज अपनी फिल्म में पांच मिनट का कैमियो करवाया है। जी हां, आज हमें ऐसी बातें बोलनी पड़ रही हैं ताकि यह दर्ज रहे कि आप सभी ने उस वक्त एक पत्रकार को मजबूर किया था यह बोलने पर कि आपकी दो कौड़ी की हरकतें ऐसी थी कि जब बिहार में अनगिनत समस्याएं लोगों की जान खा जाने पर उतारू थी तो तमाम पत्रकार खड़े होकर के ये बोल रहे थे कि आप भोजपुरी भाषा के खिलाफ खड़े हैं, आप भोजपुरी भाषा के साथ गलत कर रहे हैं। हमें बोलना पड़ रहा है क्योंकि जब हमारे ही चैनल से यह खबर की जाती है कि ऐसी घटना हुई है, उस घटना को रिपोर्ट किया जाता है, उसके बाद उनके समर्थकों के ऐसे फोन और ऐसी गालियां आनी शुरू होती हैं जिनको सुन करके लगता है कि बिहार बदल रहा है। जिस राज्य की सरकार शर्मिंदा होती है अपने राज्य की प्रमुख भाषा में बनने वाले सिनेमा को सपोर्ट करने में, जहां सिनेमा स्टार लोग इसी राज्य में बैठ करके उस सरकार की सबसे महत्वाकांक्षी और कागजों में समाज सुधारक साबित होने वाले फैसले शराबबंदी का माहौल बनाते हैं। बिहार की सरकार भोजपुरी में सिनेमा बनाने के लिए एक रुपए नहीं आवंटित करती है। वहां के स्टार किस हिसाब से इस बात का दम्भ भर सकते हैं कि वो भोजपुरी भाषा को लेकर के आगे जा रहे हैं? उनको शर्म नहीं आती अपने मुख से भिखारी ठाकुर या महेंद्र मिश्र या उनके जैसे तमाम लेजेंड्स का नाम लेते हुए, जिन्होंने अपना पूरा जीवन खपा दिया इस भाषा के शिल्प को और निखारने में।
आपने और आपके जैसे इन स्टारों ने बर्बाद कर दिया है इस भाषा को। आज भोजपुरी बोलने पर बाहर के लोगों का अगर नाक मुंह टेढ़ा होता है तो उसके जिम्मेदार आप हैं। अगर सरकार आपका नहीं साथ दे रही है तो उसके भी जिम्मेदार आप हैं। यदि किसी विश्वविद्यालय के बाहर बोल्ड और इटैलिक में लिखा रहता है कि भोजपुरी बोलना बैन है तो उसके जिम्मेदार आप हैं। अगर भोजपुरी बोलने वाले को छिछोरा और लफंगे की नजर से देखा जाता है तो उसके जिम्मेदार आप हैं। अगर सरकार यह कह देती है कि सार्वजनिक गाड़ियों में भोजपुरी गाने नहीं बजाए जा सकते हैं, उनको सुन करके सभ्य समाज को शर्म आती है, तो उसके जिम्मेदार आप हैं। एक पंक्ति में कह रहे हैं कि आज भोजपुरी की राष्ट्रीय फलक पर जो भी स्थिति है उसके जिम्मेदार आप हैं, और हमसे बेहतर आप समझते हैं कि भोजपुरी की स्थिति आपने क्या कर दी है। और आखिर में डियर फैंस, आपके लिए कुछ नाम बता देते हैं और कुछ ढूंढ लीजिएगा खुद से। शारदा सिन्हा, भरत शर्मा, उज्जवल पांडे, चंदन तिवारी, ऐसे बहुत सारे नाम आपको मिल जाएंगे। दो चार नाम अगर आपको याद हो तो कमेंट में बताइए जो भोजपुरी में बेहतर काम कर रहे हैं और नाम कर रहे हैं। Janta Junction को फोन करने से और इन लफंटर नायकों की झंडा बरदारी से फुर्सत निकाल करके इन लोगों को देखिए, सुनिए और समझिए कि भोजपुरी गर्व की भाषा है, गाली की नहीं। भोजपुरी तमीज की भाषा है, बदतमीज की नहीं। और आखिर में आपको एक गीत सुना देते हैं महेंद्र मिश्र जी का। अगर आपने नाम नहीं सुना है तो पिछले दो तीन दिनों में आपके इन तथाकथित भोजपुरी के Superstar और पावर स्टारों ने इनका नाम लिया है, तो इसका मतलब आपको पता होना चाहिए कि जब इज्जत बचाने की बारी आई तो जिस घर के मुखिया को आगे किया गया है वो कितना बड़ा स्टार होगा और कितना बड़ा Superstar और पावर स्टार होगा। एक गीत सुनिए, हजार बार सुनिए और इस गीत को गुनिए। गीत कुछ यूं है कि चलत चलत मोरा पैया पिरैले ए ननदिया मोरी रे, तबहू न मिलला उदेश ए ननदिया मोरी रे। अपने न अइले पिया भेजले न संदेशवा ए पिया मोरी रे, भेज देले डोलिया कहार ए ननदिया मोरी रे। संग के सखी सब छोड़ के परैली ए ननदिया मोरी रे, जात अकेले डरवा होए ननदिया मोरी रे। टोला पड़ोसी मिला डोलिया चढ़ौले ए ननदिया मोरी रे, डाल देली सब्जी ओहार ए ननदिया मोरी रे, छूट जाला बाबा के दुआर ए ननदिया मोरी रे। मुझे नहीं लगता कि इस गीत में किसी भाव या किसी रस की कमी है। आइए बेहतर भोजपुरी की तरफ बढ़ें, कबाड़ पर बहस करके कबाड़ ना बने। अगर आपको ये बात अच्छी लगी और ये आज की बड़ी खबर अच्छी लगी तो इसको शेयर करिए और आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताइए। और डियर फैंस, फिर से आपसे अनुरोध है कि फोन मत करिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत अच्छा अच्छा जवाब यहां देने वाले बैठे हुए हैं। आज की बड़ी खबर में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं दिन के इन शॉर्ट्स की तरफ। उत्तर प्रदेश से खबर है कि जहां पर जल्द ही बारह वर्ष से अधिक के उम्र के बच्चों और किशोरों को कोरोना रोधी टीका लगाया जाएगा। बीमार दिव्यांग बच्चों को प्राथमिकता के आधार पर सबसे पहले टीका लगाया जाएगा। प्रदेश सरकार ने बारह से अठारह वर्ष के कम आयु के लोगों को जायकोव डी टीका लगाने की मंजूरी दी है। यह टीका प्रदेश के गोरखपुर समेत 11 जिलों में लगाया जाएगा। देश में तीसरी लहर का खतरा बढ़ रहा है। महाराष्ट्र समेत कुछ जगहों पर कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं। दिल्ली में कल ही और कल और आज मिलाकर के जो बुलेटिन जारी हुआ है उसमें 10 नए केसेस आने की पुष्टि हुई है। उत्तर प्रदेश में शून्य से लेकर के 18 वर्ष से कम आयु के करीब 19 लाख से अधिक बच्चे और किशोर हैं। सबसे ज्यादा खतरा दो साल से लेकर के 18 साल से कम आयु के उन किशोर और बच्चों को है जो घर से बाहर खेलते हैं, पढ़ने जाते हैं और तमाम चीजें करते हैं। ख्याल रखिए। अगली खबर गृह मंत्री अमित शाह से जुड़ी हुई है। केंद्रीय मंत्री गृह अमित शाह, गृह मंत्री अमित शाह ने आज कहा कि हो सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के कुछ फैसले गलत हों, लेकिन सरकार का इरादा कभी गलत नहीं था। उन्होंने यह बात Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries यानी फिक्की के चौरानवीं वार्षिक जनरल के बैठक के दौरान कही। उन्होंने कहा कि सात सालों में सरकार के ऊपर कोई भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा सकता है, क्योंकि हमारी नीयत कभी गलत नहीं रही है। इसके अलावा एक खबर दिल्ली से कोरोना से जुड़ी हुई। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने आज कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर के बुलेटिन जारी किया। इसमें उन्होंने बताया कि दिल्ली में ओमिक्रॉन के नए दस नए मरीज मिले हैं, जिसके बाद राजधानी में इस वेरिएंट के कुल मरीजों की संख्या 20 हो गई है। हालांकि इसमें सबसे बड़ी राहत की खबर यह है कि कुल 20 ओमिक्रॉन संक्रमितों में से 10 ठीक होकर के अब तक डिस्चार्ज हो चुके हैं। इसके अलावा एक खबर पंजाब से। पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू एक बार फिर से विवादों में घिरे हैं, एक बार फिर से चर्चा में हैं। दरअसल चंडीगढ़ में मीडिया से वो मुखातिब थे। इस दौरान सिद्धू ने कुछ ऐसा कह दिया जिसे लेकर के विवाद खड़ा हो चुका है। सिद्धू राज्य सरकार द्वारा लेबर कार्ड के वितरण के एक सवाल का जवाब दे रहे थे। इसी दौरान उनकी जबान फिसल गई और उन्होंने बदजबानी कर दी, अपशब्दों का इस्तेमाल कर डाला। वहीं अब घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और लोग सिद्धू की जम करके आलोचना कर रहे हैं। आज के इन शॉर्ट्स में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं आज के कानून की तरफ। न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति ए एस बोपन्ना की पीठ अप्रैल 2018 के मद्रास हाईकोर्ट के एक पीठ के फैसले के खिलाफ अपील पर सुनवाई कर रही थी, जिसमें केंद्रीय प्रशासनिक ट्रिब्यूनल के फैसले और आदेश की पुष्टि की गई थी, जिसमें अपीलकर्ताओं को प्रतिवादी की 2014 और 15 के लिए रिक्तियों के लिए उसकी योग्यता के अनुरूप एक पद के लिए अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति के उनके दावे पर पुनर्विचार करने का आदेश दिया गया था, जिसको जो अपना रिक्वेस्ट कर रहे हैं उसको बार-बार अलग-अलग अदालतों के द्वारा और अलग-अलग बोर्ड्स के द्वारा खारिज किया जा चुका है। इस पर कोर्ट ने कहा कि अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति एक निहित अधिकार नहीं है। आपको बता दें, जो अभी प्रतिवादी है जिसका ये रिक्वेस्ट है, उसकी पत्नी वायुसेना में नौकरी करती थी और कैंसर के जरिए उनकी असमय मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद उनको तकरीबन 22 लाख रुपए का मुआवजा मिला और उसके बाद भी वो लगातार 2010 से ये मांग कर रहे हैं कि उनको उसके बदले में नौकरी दी जाए, लेकिन समय-समय पर अलग-अलग कारणों से वो इसके लिए योग्य नहीं रहे हैं।
जिस पर कोर्ट ने यह कहा है। कोर्ट ने कहा कि अनुकंपा पर नियुक्ति एक निहित अधिकार नहीं है, यह सेवा के दौरान वेतन अर्जक की मृत्यु के कारण एक परिवार को वित्तीय संकट से निपटने में सक्षम बनाने के लिए प्रदान की जाती है। यदि योजना की आवश्यकता है कि पारिवारिक पेंशन को ध्यान में रखा जाना चाहिए, किसी आवेदन के गुण दोष का मूल्यांकन करते समय उसका पालन किया जाना चाहिए। अनुकंपा नियुक्ति अधिकार का मामला नहीं है, कोर्ट ने यह साफ किया, वो सिर्फ परिवार को तत्काल आर्थिक संकट से निपटने और सक्षम बनाने के लिए है जो कर्मचारी की मृत्यु के परिणाम स्वरूप हो सकता है, उसके आकलन के आधार पर अनुकंपा पर नौकरी दी जाएगी। और यह बताते हुए कोर्ट ने उसकी याचिका को खारिज कर दिया और साथ यही ये भी कहा कि यदि सरकार ऐसी नीति की परिकल्पना करती है कि परिवार पेंशन का भुगतान 10 साल के लिए किया जाएगा तो इसके लिए कानूनों को संशोधित करना होगा। या नहीं कहा जा सकता कि वर्तमान पेंशन भुगतान को ध्यान में रखते हुए अधिकारियों ने एक बाहरी परिस्थिति पर विचार किया है। वहीं ये माप, ये मानदंड अनुकंपा नियुक्ति की मांग करने वाले सभी आवेदनों के लिए भी है, जिसका मतलब ये होता है, कोर्ट ये कह रहा है कि साफ तौर पर जो मांग की जा रही है कि अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति होनी चाहिए, वो आवश्यकता के आधार पर किया जाएगा, जिसकी पूरी विवेचना की जाएगी, उसके बाद ही किसी को अनुकंपा के आधार पर नौकरी मिलेगी, वो किसी का अधिकार नहीं है। आज के कानून के हिस्से में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं आखिरी सेगमेंट की तरफ, जो है नसीहत। आज की नसीहत महान दार्शनिक और स्वतंत्रता सेनानी श्री अरविंदो की तरफ से है। वो कहते हैं, अगर आप किसी का चरित्र जानना चाहते हैं तो उसके महान कार्य को ना देखिए, उसके जीवन के साधारण कार्य का निरीक्षण करिए। यानी कि ये चीज समझिए कि सा-, व्यक्ति साधारण से महान बनता है तो उसके साधारण कृत्यों को देखिए कि वो महान कैसे बना, उसका चरित्र समझने में आपके लिए आसानी होगी। बाकी मौज करिए, कल फिर मिलेंगे, हमें दीजिए इजाजत। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो, कार्यक्रम पसंद आया हो तो साझा करें, और रोज 9 बजे हम मुखातिब होते हैं आपसे, तो रोज भी देख सकते हैं। शुक्रिया।